हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे और आप देख रहे हैं 2 pi classes. बच्चों, force and laws of motion में हम S Chand बुक को सॉल्व कर रहे थे। लास्ट वीडियो में हमने पेज नंबर 57 क्वेश्चन नंबर 50 तक सॉल्व किया था। इस वीडियो में हम लेने जा रहे हैं पेज नंबर 57, जो हॉट्स क्वेश्चन यहाँ पर है, question based on high order thinking skills, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, ठीक है, तो इनको हम सॉल्व करेंगे। बट इसके पहले के क्वेश्चंस अगर आपको नहीं मिले तो यूट्यूब पे टाइप करिए S Chand solution force and laws of motion by 2 pi classes, तो उसका पूरा प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आपको किसी चैप्टर का एनसीईआरटी, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर चाहिए तो आप यूट्यूब पे टाइप करिए, फॉर एग्जांपल motion चैप्टर का आपको एनसीईआरटी चाहिए तो motion NCERT solutions by 2 pi classes या motion NCERT exemplar by 2 pi classes. अच्छा, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर बुक को जरूर लगाएँ, बहुत अच्छी बुक है। आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है plastic ball and a clay ball of equal masses travelling in the same direction with equal speed strike against a vertical wall. Okay students, तो ध्यान दें, देखिए ये एक वर्टिकल वॉल है इस तरीके से, यहाँ पर वर्टिकल वॉल मतलब ग्राउंड के साथ 90 डिग्री बना रही है, ये वर्टिकल वॉल है। ओके स्टूडेंट्स, ये वर्टिकल वॉल है और इस वर्टिकल वॉल पे चलिए हम यहाँ पे दिखाते हैं आपको, एक बॉल है आपकी, ये देखिए ये एक बॉल है आपकी प्लास्टिक की बॉल, ठीक है, सपोज ये है आपकी प्लास्टिक की बॉल, प्लास्टिक की बॉल, और ये है आपकी जो नेक्स्ट वाली बॉल है बच्चों, मान लीजिए कि ये बॉल बनी हुई है किसकी, क्ले की। ओके, क्ले, ये मिट्टी होगी, मिट्टी की बॉल है सपोज इस तरीके से क्ले, ठीक है, क्ले बॉल है ये, क्ले बॉल, ठीक है। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, देखिए इन्होंने क्या बोला है आपको, इनके मासेस कैसे हैं, इक्वल हैं। ओके स्टूडेंट्स, मासेस इक्वल हैं, तो इसका मास क्या है, लेट us से इसका मास m है और इसका भी मास कितना है, m है, करेक्ट। अब इसकी स्पीड सपोज v है और इसकी भी स्पीड सपोज v है, v स्पीड से इस डायरेक्शन में स्ट्रेट लाइन में और ये v स्पीड से इस डायरेक्शन में स्ट्रेट लाइन में जा रहा है, दोनों जाके जैसे ही दीवार पर टकराएँगे तो कितना मोमेंटम ये दीवार को यानी कि वॉल को कितना मोमेंटम ट्रांसफर करेंगे, आइए जरा हम निकालते हैं कितना मोमेंटम ट्रांसफर करेंगे। थोड़ा ध्यान रखिएगा बच्चों, कैसे मैं इस चीज को आपको समझाने जा रहा हूं, ध्यान दें। देखिए हम ये अज्यूम कर रहे हैं क्या, अच्छा एक काम करते हैं, सबसे पहले हम एक, एक काम करते हैं बच्चों, हम निकालते हैं क्या, हम निकालते हैं प्लास्टिक बॉल का momentum. Okay, so momentum of plastic ball, P का मतलब मोमेंटम, ओके, और ये नीचे जो पी लिखा हुआ है इसका मतलब प्लास्टिक बॉल का मोमेंटम, किसका मोमेंटम, प्लास्टिक बॉल का मोमेंटम, पीपी, पीपी मतलब मोमेंटम ऑफ प्लास्टिक बॉल। अब बताइए मोमेंटम का फॉर्मूला तो सभी बच्चों को पता है, मास इंटू स्पीड या मास इंटू वेलोसिटी। भाई body straight line, body straight path में जा रही है तो जो उसकी स्पीड होगी वही वेलोसिटी होगी, मास इंटू वेलोसिटी, ठीक। तो m into V, M V आ जाएगा, ठीक। तो ये क्या है, मोमेंटम ऑफ प्लास्टिक बॉल। इसी तरीके से यदि आप मोमेंटम निकालेंगे किसका, क्ले बॉल का, पीसी, पीसी का मतलब momentum of clay ball is equals to mass वही है, वेलोसिटी वही है, वेलोसिटी का मतलब स्पीड यहां पर आप समझ सकते हो क्योंकि बॉडी स्ट्रेट लाइन में चल रही है तो जो स्पीड होगी वही वेलोसिटी होगी, ठीक। तो देखिए दोनों का मोमेंटम सेम आ गया, तो ये वाली बॉल कितना मोमेंटम लेके जा रही है, एम वी। भाई मोमेंटम को क्वांटिफाई करोगे ना, मोमेंटम की कुछ ना कुछ क्वांटिटी होगी, तो ये कितना मोमेंटम लेके जा रही है, एमवी, ये भी कितना मोमेंटम लेके जा रही है, एमवी। हम यहाँ एक अजम्पशन लेते हैं कि माना कि जब दोनों बॉल दीवार से टकराती हैं, तो दोनों रेस्ट पे आ जाती है। अरे भाई मान लो नाइन्थ क्लास में हो आप, इससे क्वेश्चन आपको थोड़ा इजी लगेगा, ठीक। अभी समझिए, ये बॉल आके यहाँ पे इस तरीके से टकराती है और रेस्ट पे आ जाती है। मान लो टकराते ही, वैसे तो आपको पता है टकरा के बाउंस बैक करेगी पीछे, लेट अस से ये क्या हो जाती है, रेस्ट पे आ जाती है। आपको बस समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है ना। ये सपोज रेस्ट पे आ गई, ओके स्टूडेंट्स, और ये वाली बॉल भी सपोज रेस्ट पे आ गई टकरा के। अब बताइए जब दोनों बॉल रेस्ट पे आ जाएंगी तो इसका मास कितना होगा, एम। मास थोड़ी ना चेंज हो जाएगा, सुन लीजिए ध्यान से, ऐसा थोड़ी ना प्लास्टिक की बॉल आके दीवार से टकरा गई तो प्लास्टिक की बॉल ने बोला भैया थोड़ा सा मास मेरा तुम ले लो दीवार को। क्या दीवार, क्या प्लास्टिक के बॉल के पार्टिकल्स निकल के, क्या प्लास्टिक के बॉल के जो मॉलिक्यूल्स हैं या प्लास्टिक के बॉल के जो पार्टिकल्स हैं वो निकल के दीवार में जाके लग गए क्या? नहीं, यानी कि मास ट्रांसफर नहीं हुआ है। ध्यान से सुन लो, मास ट्रांसफर नहीं हुआ है। इसी तरीके से क्ले की जो बॉल है, ठीक है, इसका भी कोई पार्ट, कोई पार्टिकल जाके दीवार में नहीं, हाँ कुछ पार्टिकल क्ले के लग गए होंगे, उसको आप इग्नोर कर दो, उसके मास बहुत कम होंगे। क्ले की बॉल ने भी अपना ऐसा तो नहीं कि मास ट्रांसफर कर दिया है, तो मास ट्रांसफर नहीं हुआ है दीवार को, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, ठीक। तो अभी भी बॉल का मास कितना है, दोनों बॉल का मास एम है, लेकिन बच्चों यहां पर अब स्पीड कितनी हो गई, यानी कि वी की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो, ठीक है। यहां पर भी वी की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो, क्योंकि दोनों रेस्ट पे आ गए, बॉल की इसकी भी स्पीड जीरो, इसकी भी स्पीड जीरो, ठीक है। तो अब मोमेंटम कितना हो गया, ध्यान से सुनिए, अब मोमेंटम कितना हो गया, इसका भी मोमेंटम हो गया अब कितना, प्लास्टिक बॉल का m इंटू जीरो जीरो, इसका भी मोमेंटम कितना हो गया, पीसी, पीसी मतलब क्ले बॉल का मोमेंटम, m into zero, m तो m है और v की value zero, m into zero zero, दोनों का मोमेंटम जीरो हो गया, ठीक। तो ये कितना कितना मोमेंटम लेके आए थे, एम वी एम वी, अब इनका मोमेंटम फाइनल, इसका मोमेंटम कितना हो गया जीरो, इसका भी हो गया जीरो, तो ये मोमेंटम कहां गया, जवाब है ये मोमेंटम चला गया दीवार में, यस सर। तो बताइए फर्स्ट वाली बॉल ने कितना मोमेंटम ट्रांसफर किया, तो जवाब है पहले इसके पास मोमेंटम कितना था, ध्यान दें बच्चे, पहले इसके पास मोमेंटम था एमवी, अब हो गया जीरो, तो कितना ट्रांसफर हुआ, एमवी से जीरो हो गया, तो कितना मोमेंटम ट्रांसफर हुआ, उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू क्या है, एमवी। भाई मान लो एमवी की वैल्यू फाइव थी, अब फाइव से जीरो हो गया, तो कितने का चेंज आया, फाइव का, भाई फाइव माइनस जीरो फाइव का चेंज आया, तो फाइव मोमेंटम ट्रांसफर हो गया बॉल को, ठीक। इसी तरीके से नेक्स्ट वाला देखिए, इसका भी m इंटू we कितना रहा होगा, फाइव, अरे अज्यूम कर रहा हूं भाई, मास इसका कुछ ना कुछ ऐसा है, स्पीड कुछ ना कुछ ऐसे ही मल्टीप्लाई करके फाइव आ रहा है, दोनों का सेम था, तो फाइव से इसका भी कितना हो गया जीरो, तो इसने भी कितना मोमेंटम ट्रांसफर कर दिया फाइव, किसको, बॉल को। तो दो, देखा आपने, दोनों बॉल के मास सेम थे, दोनों बॉल की स्पीड सेम थी, इसलिए दोनों बॉल ने, क्योंकि मोमेंटम किस पे डिपेंड करता है, मोमेंटम डिपेंड करता है मास और स्पीड पे, ठीक, तो या मास और वेलोसिटी पे, दोनों का मास और वेलोसिटी सेम था, इसलिए दोनों बॉल ने सेम मोमेंटम दीवार को ट्रांसफर किया। अब थोड़ा सा फील यहां पे आप ले लीजिए, फील ये है कि मोमेंटम को दो तरीके से ट्रांसफर किया जा सकता है। भाई मोमेंटम टू फिजिकल क्वांटिटी पे डिपेंड करता है, मास पे और वेलोसिटी पे, तो मोमेंटम को या तो मास को ट्रांसफर करके ट्रांसफर किया जा सकता है या तो वेलोसिटी को ट्रांसफर करके, मतलब स्पीड को ट्रांसफर करके ट्रांसफर किया जा सकता है, ठीक। तो यहां पे ध्यान से चेक करिए, मास तो ट्रांसफर नहीं हो रहा, मैंने आपको बता दिया, तो क्या ट्रांसफर हो गई, स्पीड ट्रांसफर हो गई, यानी कि इसकी स्पीड इस बॉल में चली गई और इसकी स्पीड इस वॉल में चली गई। अब थोड़ा और फील करिएगा, तो वॉल चलने क्यों नहीं लगी, स्पीड के जाने का मतलब है कि आप अगले चैप्टर में पढ़ोगे काइनेटिक एनर्जी, ये देखिए ये देखिए हाफ एम वी स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है काइनेटिक एनर्जी का, ठीक है। वी के ट्रांसफर होने का मतलब है कि काइनेटिक एनर्जी ट्रांसफर हो रही इस बॉल की इस दीवार में, इस बॉल की इस दीवार में, वी के ट्रांसफर होने का ये मतलब है, ठीक है ना। तो मोमेंटम ट्रांसफर हुआ, मास तो नहीं ट्रांसफर हुआ, ये स्पीड ट्रांसफर हो गई, स्पीड ट्रांसफर हो गई यानी कि बॉल की जो काइनेटिक एनर्जी थी दोनों बॉल की दीवार में चली गई, दीवार में जाके कहां गई, मॉलिक्यूल्स को मिल गई। लेकिन मॉलिक्यूल्स थोड़ा सा ऐसे अंदर प्रेस हुए होंगे, फिर ऐसे ऐसे वाइब्रेट करके अपनी मीन पोजीशन पे आ गए होंगे। वो आपको आंखों से नहीं दिखाई पड़ेगा, वो माइक्रोस्कोपिक लेवल की चीजें हैं। सीधे शब्दों में बोले तो दोनों बॉल की सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी कहां चली गई, दीवार के मॉलिक्यूल्स के पास, और दीवार के मॉलिक्यूल बेचारे वाइब्रेट करे होंगे उस एनर्जी से और फिर रुक गए होंगे, क्योंकि वाइब्रेशन जब वो कर रहे होंगे तो फिर अंदर कुछ दूसरे मॉलिक्यूल के साथ, अ, रेजिस्टेंस वगैरह हो रहा होगा, फिर कुछ हीट वीट रेडी, अ, बन रही होगी, वो निकल गई होगी। तो ये पूरी कहानी है, बात समझ में आई कि नहीं? ये मैंने आपको समझाने के लिए जस्ट बताया कि मोमेंटम यहाँ वेलोसिटी के फॉर्म में ट्रांसफर हुआ है, स्पीड के फॉर्म में ट्रांसफर हुआ है, मास के फॉर्म में नहीं ट्रांसफर हुआ है, ठीक। तो अब ये तो मैंने आपको फील कराने के लिए बताया है क्योंकि हॉट वाला क्वेश्चन था, सब कुछ आपको आना चाहिए इसमें। एग्जाम में क्या लिखेंगे, तो एग्जाम में सिर्फ इतना लिखेंगे, ध्यान से चेक करिए बच्चों, एग्जाम में सिर्फ इतना लिखेंगे कि the ball will receive equal momentum from both the balls, दोनों बॉल से वॉल को, दीवार को इक्वल मोमेंटम मिलेगा। रीजन क्या है? रीजन ये, this is because both the balls have the same mass, दोनों का मास क्या था, सेम था, दोनों की स्पीड क्या थी, सेम थी, ठीक। तो दोनों का एम इंटू we यानी कि मोमेंटम सेम आया होगा, तो ये मोमेंटम इतना लेके गए फाइव फाइव और दीवार को दे दिया क्योंकि दोनों के जीरो जीरो हो गए, ठीक। तो वही चीज है, this is because both the balls have equal mass and equal velocity या equal mass and equal speed. Okay students, note कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 52, वेरी इजी क्वेश्चन। कह रहा है कि a moving bicycle come to rest after some time if we stop pedalling it, but Newton first law of motion says that a moving body should continue to move forever unless some external force acts on it. How do you explain the bicycle case? बच्चों देखिए न्यूटन फर्स्ट लॉ क्या कहता था कि अगर कोई बॉडी अपने स्टेट ऑफ motion में है, एक स्ट्रेट लाइन में कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रही है, तो वो उसी वेलोसिटी से स्ट्रेट लाइन में motion करती रहेगी। कब तक? जब तक उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगाया जाए। तो वो यही कह रहा है, कह रहा है कि बाइसाइकिल जब आप चलाते हो तो आप जब तक तो पैडलिंग करते हो चलो ठीक है, जब आप पैडलिंग करना, पैडल मारना जब आप बंद कर देते हो तब वो क्यों नहीं चलती रहती, चलना चाहिए था, ठीक है भाई। जो आपकी बाइसाइकिल है उसको स्ट्रेट लाइन में according to Newton first law अपने स्टेट ऑफ motion को मेंटेन करने के लिए उसको स्ट्रेट लाइन में जीवन भर चलना चाहिए था हमेशा, बट वो नहीं चलती। क्यों? यानी कि जरूर कोई ना कोई ऐसा फोर्स है जो हमारे बाइसाइकिल को आगे से अपोज कर रहा है, हमारे बाइसाइकिल के motion को आगे से अपोज कर रहा है अपोजिट डायरेक्शन में। ये मेरी बाइसाइकिल है इस तरीके से, ओके, और यहां से जरूर कोई फोर्स है, ठीक, जो हमारे motion को अपोज कर रहा है, हमारी बाइसाइकिल के यूनिफॉर्म वेलोसिटी वाले motion को अपोज कर रहा है। और वो फोर्स कौन है? एयर रेजिस्टेंस। बच्चों यहां पर देखिए बहुत सारे एयर के पार्टिकल्स होते हैं जो आपको आंखों से नहीं दिखाई पड़ेंगे। जैसे ही आप पैडल मारना बंद करते हो, ठीक, क्या होता है, आप इधर motion करना चाहती है आपकी साइकिल, क्योंकि आपकी जो साइकिल है वो अपने स्टेट ऑफ motion को मेंटेन रखना चाहती है, लेकिन यहां पर प्रेजेंट होता है एयर रेजिस्टेंस। एयर रेजिस्टेंस नाम से ही पता चल रहा है कि एयर के जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो आपके motion को रेजिस्टेंस देंगे। जैसे मान लो कोई बहुत सारी भीड़ लगी हुई, भीड़, आप दौड़ते हुए आ रहे थे कांस्टेंट वेलोसिटी से, आपकी एक लिमिटेड एनर्जी होगी, उस एनर्जी से आप आ रहे हो उस तरीके से, ठीक। अब सामने बहुत सारी भीड़ मिल गई तो क्या होगा, आप लोगों से टकराओगे, हाँ, तो धीरे धीरे क्या होगी, आपकी एनर्जी में लॉस होगा, या हम बोले तो आपकी स्पीड क्या होगी, डिक्रीज होगी, सही बात है। तो इसी तरीके से साइकिल आ रही थी और आपने पैडलिंग मारना बंद कर दिया, पैडलिंग करना आपने बंद कर दिया, तो सामने से जो एयर के मॉलिक्यूल्स है वो आपकी बॉडी को, आपकी साइकिल के, अ, बॉडी को रेजिस्टेंस देंगे, आप उनसे एक तरीके से टकरा रहे हो। हाँ, आपको फील नहीं हो रहा है वो अलग बात है, क्योंकि एयर के मॉलिक्यूल्स इतने छोटे-छोटे होते हैं तो आँखों से दिखाई तो पड़ेंगे नहीं, लेकिन हाँ वो आपको रेजिस्टेंस दे रहे हैं, ठीक। एक तो ये हो गया। दूसरा क्या हो गया कि ये देखिए, ये आपके जो व्हील्स हैं और जो रोड है, इसके बीच में ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या लगता है, फ्रिक्शनल Force लगता है। क्या लगता है, फ्रिक्शनल Force लगता है, ठीक है। तो ये दोनों जो फोर्सेज हैं, एयर रेजिस्टेंस वाला Force, फ्रिक्शनल Force, ये आपके motion को अपोज करता है, जिसकी वजह से आपकी साइकिल थोड़ी देर के बाद स्टॉप हो जाएगी, उसकी स्पीड डिक्रीज होने लगती है, बस। तो Newton second law, Newton first law यहाँ वायलेट, वायलेट नहीं हुआ है, सही तो है। जिस डायरेक्शन में जा रही थी साइकिल तो उसी डायरेक्शन में चलती रहती है, चलती रहना भी चाहती है, लेकिन भाई ऑपोजिट डायरेक्शन में Force लगा के उसको रोका भी तो जा रहा है। कौन से Force हैं, एयर रेजिस्टेंस और फ्रिक्शनल Force, ठीक, इसलिए बाइसाइकिल रुक जाती है। अब यही सारी बातें आप अपने मन से एग्जाम में लिख सकते हैं, पढ़ लीजिए क्या कह रहा है, पढ़ लीजिए। कह रहा है if we stop paddling a bicycle moving at a uniform speed, it does not go on moving forever, it eventually come to rest after some time. सबसे पहली लाइन में हमने बताया कि अगर कोई बॉडी, अगर कोई साइकिल है यूनिफॉर्म स्पीड से जा रही है, हमने, अम, पैडलिंग करना बंद कर दिया तो थोड़ी देर के बाद वो रेस्ट पे आ जाती है। रीजन फिर बताया हमने, this is because the moving bicycle has a, has been compelled to change in state of uniform motion. ये देखिए, ठीक है, हमारी जो मूविंग बाइसाइकिल थी, it has compelled, it has been compelled to change in state of uniform motion, यानी कि इसके, इसके ऊपर कोई एक्सटर्नल Force लग रहा है जिससे कि इसके स्टेट ऑफ यूनिफॉर्म motion में चेंज आने लगेगा। और वो फोर्सेस कौन से हैं, आगे देखिए, by the external force of air resistance and friction. If there were no air resistance and no frictional force oppose the motion of the bicycle, then according to first law of motion, the moving bicycle would go on moving forever on a horizontal road. It cannot stop by itself. Okay, तो हम कह रहे हैं, हम एक अजम्पशन लेके चल रहे हैं कि अगर एयर रेजिस्टेंस ना होता, अगर फ्रिक्शनल Force ना होता, तो Newton's फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग ये बाइसाइकिल जिंदगी भर हॉरिजॉन्टल में, ये हॉरिजॉन्टल रोड है, इस हॉरिजॉन्टल रोड पे जिंदगी भर स्ट्रेट लाइन में चलती रहती, ठीक है। तो इस तरीके से आप इन बातों को एक्सप्लेन करेंगे, नोट कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 में बोल रहा है a man throws a ball weighing 500 gram. देखो एक बॉल है और उसका वेइंग, वेइंग का मतलब उसका मास दिया हुआ है आपको, कैसे पहचाना मैंने, ग्राम लिखा हुआ है ना, ग्राम किसका यूनिट होता है, मास का, लेकिन मास का एसआई यूनिट होता है किलोग्राम। तो ये बॉल है, इसका मास है 500 ग्राम। हमारी जिम्मेदारी है कि हम मास को सबसे पहले तो किलोग्राम में चेंज कर लें। चलो, तो ये आपकी बॉल है और बॉल का मास बच्चों कितना दिया हुआ है, 500 ग्राम दिया हुआ है। इसको किलोग्राम में पहले कन्वर्ट करेंगे, कैसे? 500, ठीक है, ग्राम की जगह किलोग्राम में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से आपको डिवाइड लगाना पड़ेगा। जैसे ही आपने इसको 1000 से डिवाइड लगाया, ये दोनों जीरो कट गए, फाइव अपॉन टेन कितना होता है? 0.5 किलोग्राम होता है। तो इस तरीके से बच्चों आपका जो मास है वो कितना आ गया? 0.5 किलोग्राम, ठीक। तो 0.5 किलोग्राम की एक बॉल है, इसको हम ऊपर फेंक रहे हैं, ऊपर की डायरेक्शन में इस तरीके से, 1 2 3 स्टार्ट, ठीक। अब इसके motion को देखो, जैसे ही हमने इसको फेंका, इसके पास कुछ ना कुछ तो वेलोसिटी होगी जब फेंका। तो देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि a man throws a ball of weighing 500 gram, मतलब कि 0.5 kilogram vertically upward with the speed of 10 metre per second. हाँ, तो जब आपने इसको फेंका ऊपर की डायरेक्शन में, ये बॉल है और ऐसे इसको फेंका जब, ठीक, तो यहाँ पर इसका मास कितना है, जैसे ही आपने इसको थ्रो किया मास है 0.5 केजी, यस सर। इसकी स्पीड, स्पीड को मैं वी से दिखा रहा हूं, स्पीड कितनी है इसकी? 10 मीटर पर सेकेंड। अब बताओ क्या आप बॉल का मोमेंटम नहीं निकाल सकते हैं, बताइए। मास दिया हुआ है, स्पीड भी दी हुई है, ठीक। तो यही उसने पार्ट वन में आपसे पूछा है, कह रहा है what will be the initial momentum. So part one का आंसर देखिए, इनिशियल मोमेंटम कितना हो जाएगा, इनिशियल मतलब स्टार्टिंग में जैसे ही बॉल को आपने ऊपर फेंका, ठीक, तो इनिशियल मोमेंटम, तो इनिशियल मोमेंटम जो होगा आपका फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू स्पीड या मास इंटू वेलोसिटी, क्योंकि motion स्ट्रेट लाइन में हो रहा है तो जो मास है वही वेलोसिटी है, मास के, sorry I am very sorry, जो स्पीड है वही इसकी क्या है, वेलोसिटी है, ठीक। तो मास कितना है, मास है आपका 0.5 किलोग्राम इंटू वेलोसिटी या स्पीड कितनी है, 10 मीटर पर सेकेंड। सॉल्व कर लीजिए, आंसर आ जाएगा। बच्चों ध्यान दें, यहाँ से पॉइंट हटाया 10, 10 से 10 चला गया, बचा 5, ठीक है, ओनली 5, 5 और यूनिट में बच रहा है किलोग्राम मीटर पर सेकंड। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि पार्ट वन का जो आंसर है वो है आपका 5 kilogram metre per second. Okay students, ठीक है, ये चीज हो गई। अब देखिए इन्होंने पूछा पार्ट टू में what would be the momentum at the highest point of its flight. Highest point of its flight का मतलब क्या होता है, ध्यान से चेक करो। अब ये बॉल है मान लो, ठीक, तो इस बॉल को जब हमने फेंका, 1 2 3 स्टार्ट, ठीक, जैसे ये टॉप पे पहुंचेगा तो लौट के वापस नीचे आएगा। तो क्या आपने इसके motion को गौर किया, ये जैसे ही टॉप पे पहुँचता है और ऊपर क्यों नहीं जाता है, क्योंकि इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, जीरो। पल भर के लिए इसकी वेलोसिटी हो जाती है जीरो, यानी कि जब ये हाईएस्ट पॉइंट पे होगा तब इसकी यहाँ पर इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो। इस चीज को आपको नोट करना है। ये देखिए बॉल को ऐसे हमने थ्रो किया और ये वाला पॉइंट क्या है, लेट अस से ये एच पॉइंट है, एच का मतलब हाईएस्ट पॉइंट है, और यहाँ पर जो बॉल की स्पीड होगी वो हो जाएगी जीरो, क्योंकि ये जाता है और पल भर के लिए यहाँ पे रुकता है, स्टॉप करता है, पल भर के लिए रुकता है। तो यहाँ पे इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, जीरो हो गई, ठीक। बस अब निकाल लीजिए यहाँ पर, अगर इसकी वेलोसिटी जीरो हो गई तो इसका जो पीएफ है, पीएफ मतलब फाइनल मोमेंटम, फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू स्पीड या मास इंटू वेलोसिटी। तो जब ये हाईएस्ट पॉइंट पे होगी तो मास तो इसका नहीं चेंज होगा, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव किलोग्राम रहेगा मास, ठीक, लेकिन वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, स्पीड कितनी हो जाएगी, जीरो मीटर पर सेकंड। अब देखो जीरो इंटू समथिंग क्या होता है, जीरो, तो जीरो इंटू जीरो पॉइंट फाइव हो गया जीरो, तो zero kilogram metre per second. Okay, तो पार्ट बी का आंसर क्या आ गया, ध्यान से चेक करिए, पार्ट बी का आंसर आ गया at the maximum height the velocity of the ball is zero, ठीक, मैक्सिमम हाइट पे वेलोसिटी जीरो है, ये रीजन है क्या कि its momentum at highest point of its flight would be zero. Okay students, high, highest point पे इसका मोमेंटम कितना होगा, जीरो। देखो Highest point of its flight, its flights का मतलब जितनी देर वो हवा में रहता है, तो यहाँ से यहाँ तक वो हवा में रहता है, ये इसका मैक्सिमम पॉइंट है। यहाँ पे वेलोसिटी जीरो, इसलिए मोमेंटम जीरो। ठीक, तो यही चीज लिखी कि momentum at the highest point of flight would be zero, बल्कि हमको लिखना चाहिए था वुड बी जीरो, क्या यूनिट भी तो लिख दो ना, जीरो किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ऐसे करके लिखिए। ओके स्टूडेंट्स, तो ये पार्ट बी का आंसर है, नोट कर लीजिए। Now students, question number 54, a car is moving on a level road. If the driver turns off the engine of the car, the car speed decreases gradually and ultimately it comes to, uh, stop. A student says that two forces acts on the car which bring it to a, to a stop. What could these forces be? Which of the two forces contributes more to slow down and stop the car? अब देखिए बच्चों, कह रहे कि कोई कार स्ट्रेट लाइन में जा रही है और ड्राइवर ने इंजन ऑफ कर दिया, बस ब्रेक नहीं लगाए ना, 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 ब्रेक नहीं लगाए हैं, बस इंजन ऑफ कर दिया, मतलब अब इंजन अपना प्रोसेस नहीं कर रहा है, इंजन कार को नहीं बढ़ा रहा है। क्या होगा? According to first law of motion, ये अपने यूनिफॉर्म motion को मेंटेन रखना चाहती होगी कार, सीधे चलना चाहती होगी, लेकिन दो FORCE ऐसे होंगे जो इस कार के ऊपर काम कर रहे हैं ऑपोजिट डायरेक्शन में, उसको स्टॉप कर देते हैं। ठीक, ये देखिए ये कार है, कार का इंजन ऑफ कर दिया। अब आपको पता है कि ये कार के motion की डायरेक्शन है, लेफ्ट से राइट, लेफ्ट से राइट motion कर रही है कार। ठीक, अब बताओ यहाँ पे एयर बहुत सारी प्रेजेंट है, आपको पता है ये एयर है, एयर के मॉलिक्यूल्स हैं, तो एयर के मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, इस कार के motion को अपोज करेंगे, जिसको हम क्या बोलते हैं, एयर रेजिस्टेंस। इसको आप इस तरीके से फील कर सकते हो, मान लो आप दौड़ते हुए जा रहे हो, सामने से भीड़ आ गई, भीड़, तो इस भीड़ में लोगों से आप टकराओगे और आपकी स्पीड डिक्रीज हो जाएगी, सही बात है। तो वही यहाँ पर हो रहा है, कार ऐसे जा रही थी, सामने एयर रेजिस्टेंस आ गया, यानी कि एयर के मॉलिक्यूल्स से कोलिजन होता होगा कार का, जिससे कि कार की स्पीड कम हो जाती। तो एक तो एयर रेजिस्टेंस इसको अपोजिट डायरेक्शन में मिलता है, और दूसरा इस कार के motion को अपोज कौन करता है, फ्रिक्शनल FORCE. इस कार के motion को अपोज कौन करता है, फ्रिक्शनल FORCE. ओके स्टूडेंट्स, ये बात आपको पता है, ये दोनों FORCE हैं जिसकी वजह से कार स्टॉप हो जाती है। अब इन दोनों में से मजबूत FORCE कौन सा है, यानी कि कौन सा FORCE ऐसा है जो ज्यादा कंट्रीब्यूशन करेगा कार को रोकने में, तो जवाब है फ्रिक्शनल FORCE. ओके, याद रखिएगा, फ्रिक्शनल FORCE स्पीड को डिक्रीज करने में, कार की स्पीड को डिक्रीज करने में ज्यादा कंट्रीब्यूशन अपना करता है। दोनों ही उसको अपोज कर रहे हैं, दोनों इसकी स्पीड को डिक्रीज करना चाहते हैं, एयर रेजिस्टेंस भी और फ्रिक्शनल FORCE भी। ज्यादा कौन, तो जवाब है फ्रिक्शनल FORCE. ओके स्टूडेंट्स, तो ये एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट है, इसको आप इसी तरीके से लर्न कर लीजिए। कई किताबों में आपने पढ़ा होगा बच्चों, क्या कई किताबों में आपने पढ़ा होगा कि जो एयर रेजिस्टेंस है उसको नेग्लेक्ट कर दो, एयर रेजिस्टेंस को कई किताबों में नेग्लेक्ट कर देते हैं, जीरो मान लेते हैं, क्योंकि ये एयर रेजिस्टेंस वाला FORCE बहुत कम होता है रादर देन फ्रिक्शनल FORCE. तो कौन सा FORCE बड़ा होगा यहां पर, फ्रिक्शनल FORCE. तो frictional force is greater than, frictional force is greater than air resistance. Okay, तो ये रीजन है। थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं कि फ्रिक्शनल FORCE एक तरीके का इलेक्ट्रोस्टैटिक FORCE होता है, मतलब ये प्लस माइनस चार्जेस के बीच में लगने वाला FORCE है, बहुत स्ट्रॉन्ग FORCE होता है। जब भी पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस के बीच में कोई FORCE लगता है, ठीक है, तो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। यहाँ इंटरलॉकिंग बहुत अच्छी होती है, मतलब कार के टायर्स के बीच में कुछ पॉजिटिव पार्टिकल होंगे, ग्राउंड में कुछ नेगेटिव पार्टिकल होंगे, ऐसे समझो उनके बीच में कुछ FORCE लग रहा होगा जिससे कि फ्रिक्शन FORCE डेवलप हो रहा है, ठीक है। जस्ट नॉलेज के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, इतना आपको एग्जाम में नहीं लिखना है। तो इंटरलॉकिंग बड़ी अच्छी होती है, बहुत अच्छा FORCE लगता है, ठीक है, इसलिए कार अच्छे से motion नहीं कर पाती है। तो ये इसकी वैल्यू थोड़ी सी बड़ी होती है, याद रखिएगा, थोड़ी क्या बहुत बड़ी होती है रेजिस्टेंस से, ठीक। अब यही बात हमने यहाँ पर लिखी, these forces could be the frictional force and air resistance, ठीक है, ये दोनों कौन से FORCE हैं, फ्रिक्शनल FORCE, एयर रेजिस्टेंस, और दूसरा क्या है answer, force of friction contribute more towards the slowing down and speed stopping the car. Okay students, note कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर 55। ओके, सो इस क्वेश्चन को बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि लास्ट के वीडियोस अगर आपने देखे हुए हैं, ठीक है ना, तो लास्ट के वीडियोस अगर आपने देखे हैं तब तो, अ, बहुत अच्छी बात है, और नहीं देखे हैं तो मैं आपको बता दूं यहाँ एक जनरल वे में हम बात कर रहे हैं जो हमें S Chand में पढ़ाया गया है। तो देखिए इन्होंने हमसे क्या बोला है, इन्होंने हमसे बोला है, देखिए समझाने से पहले एक बार फिर से बताना चाहता हूँ। मान लो ये एक बलून है, ठीक, ये बलून है और बलून पे 5 न्यूटन आपने इधर से लगाया और 5 न्यूटन FORCE आपने इधर से लगाया, तो बलून को इस तरीके से प्रेस किया आपने, ये इक्वल एंड ऑपोजिट FORCE है, टू फोर्सेस हैं। सपोज ये वाला FORCE एफ वन है और ये वाला FORCE एफ टू है, ठीक। अब इसका नेट FORCE कितना आ जाएगा, नेट FORCE यानी कि टोटल FORCE या रिजल्टेंट FORCE कितना आ जाएगा, 5 5 कैंसिल कर दिया, नेट FORCE कितना आ गया, 0 आ गया, ठीक। तो जब एक बॉडी पे लगने वाले दो या दो से ज्यादा फोर्सेस का नेट FORCE कितना आता है, 0, तो ऐसे फोर्सेस को बैलेंस FORCE बोलते हैं। तो ये दोनों FORCE कैसे हैं, बैलेंस FORCE, ये दोनों FORCE कैसे हैं, बैलेंस्ड FORCE, ठीक है। अब ये बैलेंस फोर्सेस ने क्या किया, क्या motion कर दिया इस बॉडी में, नहीं, बैलेंस फोर्सेस motion नहीं कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, इसका शेप चेंज कर रहे हैं। तो नो motion, नो motion, ठीक, और क्या कर रहे हैं, कैन चेंज द शेप या changing the shape. Okay students, so changing the shape, आपको पता है कि बलून का शेप चेंज हो जाएगा, स्क्वीज हो जाएगा इस तरीके से, ठीक, ऐसे प्रेस करोगे 5 5 न्यूटन से, ओके। तो ये देखिए बैलेंस FORCE ने क्या कर दिया, motion नहीं करा पाया और शेप चेंज हो गया। बलून को लेके आप प्रेस करके देख सकते हो, बलून motion नहीं करेगा, वहीं पे बेचारा रहेगा अपनी पोजीशन पे। नेट FORCE क्या आ रहा है, 0 आ रहा है, ठीक। तो ऐसे फोर्सेस जिनका नेट FORCE 0 आता है उसको हम क्या बोलते हैं, बैलेंस FORCE. बैलेंस FORCE ने यहाँ पर motion नहीं किया, क्या किया, शेप चेंज कर दिया, ठीक। दूसरा आप एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पर मान लीजिए मेरे पास एक ब्लॉक है, ठीक, ये एक ब्लॉक है इस तरीके से, या एक टेबल रखी हुई इस तरीके से, ये देखिए इस टेबल को आपने इधर से खींचा 10 न्यूटन से ऐसे, ठीक, ये 10 न्यूटन से, और मैं इसको ऐसे पीछे खींच रहा हूं 3 न्यूटन से, ठीक। तो एफ वन की वैल्यू कितनी है, FORCE 1 आपने लगाया इधर 10 न्यूटन, FORCE 2 मैंने लगाया कितना, 3 न्यूटन। अब इस पे नेट FORCE कितना आ गया, Net force 10 minus three seven newton, ठीक। अब ये नेट FORCE कितना आ रहा है, 7 न्यूटन, तो 7 न्यूटन के FORCE से बॉडी किधर मूव करेगी, इधर मूव करेगी, ठीक। तो ये देखिए जो motion होगा इस डायरेक्शन में motion होगा, यहाँ पर स्टेशनरी टेबल थी, ऐसे रखी थी, नेट FORCE लग रहा है 7 न्यूटन। कहने के लिए तो दो फोर्सेज हैं 10 और 3, लेकिन इनका नेट FORCE कितना आ रहा है, 7 आ रहा है इस डायरेक्शन में, तो इस डायरेक्शन में motion होगा, ठीक। तो नेट FORCE 7 है जो कि 0 के इक्वल नहीं, और हमको पता है जब नेट FORCE 0 के इक्वल नहीं होता है तो ऐसे फोर्सेस को हम क्या बोलते हैं, अनबैलेंस फोर्सेस, क्योंकि ये इसको बैलेंस नहीं कर पा रहा है। यहाँ 5 5 बैलेंस हो गया था तो बैलेंस फोर्सेस, ये 10 3 को बैलेंस नहीं कर पा रहा है, एक्स्ट्रा 7 बच जा रहा है इस डायरेक्शन में, तो उस 7 न्यूटन से बॉडी इधर मूव करेगी, यानी कि ये किसके एग्जाम्पल है आपके, अनबैलेंस फोर्सेस के, अनबैलेंस्ड फोर्सेस के। तो अनबैलेंस फोर्सेस क्या कर सकते हैं, motion कर सकते हैं, लेकिन ये जो टेबल आपने ली, क्या टेबल के शेप में कोई चेंज हो जाता है? नहीं, तो no shape, no change in shape, no change in shape, okay. क्या अनबैलेंस फोर्सेस शेप में चेंज कर सकते हैं? हाँ, कभी कर सकते हैं, जब बॉडी कैसी होती है, नॉन रिजिड। ये एक रिजिड बॉडी हमने ली है। डिटेल जानना हो तो पीछे से देख के आइए, मैं कई बार हर एक वीडियो में मैं क्या क्या बताऊं, है ना, तो स्टार्टिंग से प्लेलिस्ट फॉलो करिए, ओके स्टूडेंट्स। तो ये वाले क्वेश्चन में तो हम बस इतनी ही बातें सीख के इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आइए देखिए, कह रहा है कि there are two types of forces X and Y. तो एक्स और वाई टू फोर्सेस हैं। एक्स ने क्या किया, देखिए the force belonging to X type can produce motion. हाँ, एक्स क्या कर रहा है, motion प्रोड्यूस कर रहा है। अब जाके देखो motion कौन प्रोड्यूस कर रहा है, तो अनबैलेंस FORCE, यानी कि एक्स क्या हो गया, अनबैलेंस FORCE. ये देखिए answer, the general name of the force X is unbalance force, लिखा भी है। एक्स क्या करता है, motion प्रोड्यूस करता है स्टेशनरी बॉडी में, but can not change the shape. X motion produce कर सकता है लेकिन शेप नहीं चेंज कर सकता है। तो देखो यहाँ पे अनबैलेंस फोर्सेस थे, ठीक, तो इसने motion प्रोड्यूस किया, शेप नहीं चेंज कर रहा है टेबल का, तो एक्स क्या हो गया, अनबैलेंस FORCE. इसी तरीके से वाई के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है। On the other hand belonging to Y can not produce motion in a body but can change the shape of the body. Okay students, तो वाई, um, जो है वो motion प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है। यहाँ पे देखो ये दोनों फोर्सेस जो हैं वो कैसे हैं, वाई के एग्जाम्पल हैं, बैलेंस फोर्सेस के एग्जाम्पल हैं, ये motion नहीं कर रहे हैं, शेप चेंज कर दे रहे हैं। तो वाई क्या हो गया आपका, the general name of the such forces Y as Y is balance forces. Okay students, तो।